इसका बाख़ूबी रिवाहन स्वामी नारायन मंदि में देखने को मिला है जिसके अनुसार भगवार स्वामी नारायन जो कि स्वामी नारायन संप्रदाय के भगवार और उनके वंशस आछारे राज़ राकीश प्रसाथ दास जी जो बढ़ता है स्वामी नारान मन्दे शंस्ठान गुझराप के समुझे विश्व के आचार और गरु भी है जो कि सभी हरी भक्तों और संतों को गुरुमतर देकर सब्यरदाय का ज्याण भी देते हैं ऐसे अचारे श्री के चल्चत्र का पूजन और आर्थी की गई है तथा सभी हरी भक्तों पूजन का राश्रवाद दिया है भक्तों ने संतों का भी पूजन का राश्रवाद प्राप्त किया है पूर्णिमा है जिस सवर पर आज मंदिर में आचारे श्री का पूजन भी किया है क्या महत्व है और आचारे श्री का ही पूजन क्यों करते हैं आज गुरु पूर्णिमा है सास्तर के अनुसार आज गुरु की आरखना करने का दीन है संसार सागर से पार हमको एक मात्र गुरु ही कर सकते हैं हम भगवान की बक्ति करते हैं लेकिन जिसका उपकार हम पर है उस गुरु का भी आज पूजन करने का दीन है इसलिए सास्त्र के अंदर गुरु को भी मान्यता दी गई है और आचार्य महराज है वह हमें है तो ग्णान का उपदेश करते हैं और जो ग्णान का उपदेश करता है वही संसार में सबसे बड़ा है और वही हमें है तो इस संसार साधर से पात करा सकता है इसलिए हमने आज मंदिर में हमारे परम पुज्य धर्मदुरंदर आचारे मारा स्री एकजाराथ स्री र पाराश्री हमारे स्वामिनारण भगवान के ही वह उस्परम पराते हैं, इसलिए हम भगवान के स्थान पर उनको रखते हो और उनका हम पूजन करते हैं।